गुड मॉर्निंग क्लास एल के जी आज डेट है 24 12 2020 और मैं आज का हम्वर के यहीं लिखती हूँ यह पूरी पेज आप लोग को क्यों मैं पढ़ाऊंगी इसे आप लोग को पढ़ना है अब हम इनको पढ़ना सीखेंगे तैसे यह 4 अक्षर एक, दो, तीन, चार, चार अक्षर वाले सब्द से बने वाक के हैं वाक के मतलब एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच सब्द हैं इसमें और जब यह आखरी में पूर्ण विराम कर चिनने लगता है तो यह वाके बन जाता है, मतलब इन सारे सब्दों को जोड़ करके जो बनता है, वो वाके कर लाता है तो अब इसको हम पढ़ना इस्टार्ट करेंगे, पढ़ेंगे सरगम शरगम बहन बहन खत पढ़ कर रखे सरगम बहान खट पढ़ कर रख अब खट पट मत कर दसरत गज पर चड़ गज मतला हाथी बरगद पर चड़ कर कम रख चक कम रख मतला कोई खाने की चीज है जागाड कर गडबड मत कर आप कटहल मत पकड कर तब कल यहाँ पर क्या बताया आपने सरगम बहान खट पढ़ कर रख अब खट पढ़ मत कर मतला सोर मत करो दसरत गज पर चड़ यानि हाथी पर चड़ो बरगद पर चड़ कर अमरक चख यानि की बरगद की ऊपर जो अमरक लगा हुआ है उसे चखना है जगड कर गडबड मत कर जगड़ा मत करो टहल मत पकड यानि की खाने वाला सबजी है जिसमें काटे काटे छिलके बने होते है कटार मत पकड करतब कर यानि की कसरत अब इसके नीचे है गणपत गणपत उठ सरकस चल अचकन पहन कसरत कर मतलब समाज जटपट कर भगवत भज सर्बत चक थर्मस पकड और सतक पढ़ गणपत क्या करेगा उठेगा फिर क्या करेगा सरकस चलेगा उसके बाद क्या करेगा अचकन पहनेगा उसके बाद क्या करेगा कसरत करेगा मतलब समझ यानि कि इसको समझना है कि हम जो पढ़ा रहे हैं वो समझ में आ रहा है कि नहीं जटपट कर यानि तुरंद करो भगवत भज यानि कि अच्छी भवान वाली कुछ तक पढ़ो सर्बत चक यानि कि मीठा रस चको थर्मस पकड़ आप तो जानते ही थर्मस क्या और सट तक पड़ और सट मतलब 68 तक पड़ अब इधर हम लोग आएंगे दसरत अब कसरत कर क्या करेगा दसरत कसरत गड़ बड़ मत कर जटपट पनघट पर चल कहा चल पनघट पर अब नटखट मत बन नटखट अब कम मत नटखट बनो अब मतलब बनने की जुरत नहीं जितना देर तक बना ठीक है बरतन रखकर पढ़ बरतन रखकर क्या करना है पढ़ना है टम टम पकड घट चल बरगद पर जट चल अजगर पकड मत ड़ जटपट उठ अधरक चक कलम रख सरकस चल यानि कि ये सारी बाते दसरत को कसरत करने के लिए कहा जाता है गड़गाँ मत करो गड़ जट पर घट को पर चलो नट खट मत बन बरतन रख कर पढ़ है बरतन रखने क्या करना है पढ़ना है ठांट को पकड़ नहीं है बरगद पर जट चाड़ मतलब बरगद के पेड़ पर तुरह चाड़ जा अजगर को पकड़ो मत डर अजगर को पकड़ते समय डरना नहीं है जट पट उठ अधरक चक कलम रख सरकस्चल इस तरह से आप लोगों को ये पूरी बुक में पेज नंबर 35 आप लोगों को रीड कर ये ही आप लोग का हुंबर्ख है और मैं जो वर्क लेजूंगी वर्क कम्प्लीट करना है धन्यवाद